तो यहां पर इंस्टॉलेशन के काम पूरा डन हो चुक है, जैसे बाइक कपलर टू कपलर, देखेंगे के हेडलाइट डलने के बाद अगर ग्रिल की रिक्वार्मेंट है, तो ग्रिल भी डलवाएंगे, तेखा हमने पूरी गाड़ी का फ्रंट का पूरा सेटप चेंज गिया है, हाई गैस तो यह स्टी वाला वेरियंट है, इसमें आइसक्यू फॉग लाम पहले डाले हुए है, तो आप यह देख रहे हो, अभी इनमें जीटी लाइन वाली हेडलाइट डलनी है, सर एक बार देखेंगे के हेडलाइट डलने के बाद अगर ग्रिल की तो अब ही आप यह चेक कर पा रहे हो, यह बेस फेरियंट है, फेंडर इंडिकेटर से भी आप देख रहे हो, बाकी जैसे जैसे इंस्टॉलेशन होती है, मैं दिखाता हूँ, अब यह बाद लाइट ओपन हो चुकी है, जैसे मैंने कपलर पहले भी वीडियो में दिखा यह तो यह प्लग और प्ले वाला कपलर कभी भी वाईरिंग कर को ना, हम प्रोमोट कभी नहीं करते हैं, तो आप प्लीज कभी भी कहीं से भी काम कराऊ, आप वायर कट कभी मत करा ना, तो यह प्लग और प्ले है, यह स्विपिंग डियरल के लिए, वो आइसक्यू फॉग लैम के लिए, साथ में अभी ग्रिल चेंज होने का काम चल रहा है, तो यह वाली है, आप ने टॉप मोडल के अल्रेडी देखी हुई है, यह ग्लॉसी वाले ग्रिल, साथ में स्वि तो यहां पर इंस्टॉलेशन के काम पूरा दन हो चुक है, जैसे मैंने दिखाया था भाई, कपलर टू कपलर, हिदर मेरा मेल फीमेल कपलर लगा हो है, पूरी पैकिंग हो चुकी है, दोनों हेडलाइट, स्विपिंग डियरल, लोवर क्रोम, अपर क्रोम, फाइनल आपको दिखाते हैं बाई, जो बन के आएगी, सर का ये बंपर पहले से टूटा हुआ है, सर की कभी गाड़ी एक्सिडेंट हुई थी, तो यहां पर क्रैक भी आया हुआ है, लाकि इधर भी हमारा कपलर लगा हुआ है, तो यह आप देख रहे हो, मेल फीमेल, सेम, जैसे आपने देखा हमने पूरी गाड़ी का फ्रंट का पूरा सेट अप चेंज गिया है, अब आप सिनेमेटिक शॉट में इंजॉट में इंजॉए करो, काम की क्वालिटी को आप रेट करो, आप कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा वाई, और आप इंजॉए करिये सिन कि दॉट पूरा सटप चेंज गया है आपने वीडियो में भी देखा सर भी हमारे साथ आगे है आपने पहले वायर कट कितनी ज्यादा अभी सार काम क्या रिटिंग करना चाहेंगे सर काम को और अगर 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 तेंक यू सर और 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 को रिकमेंट करेंगे सर आप आयाया जो भी मेरे सेंटोस के पार्टार था है उनको सब परिकमेंट करूँ इंगाने के लिए थैंक यू सर अभी काम कराना तो वह भी नहीं होगा बाद में भी होना है सर के सीट कवर भी चेंज होने है टेल लाइटे भी चेंज होनी है ओटो फोल्डिंग और भी हम चेंज ह